हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टो माइन आर्ट, तो आज काफी मंच के बाद मैं एक ड्राइंग की वीडियो आपके लिए लेकर लाया हूँ, आज हम चक्रवीर जो छोटा भीम और महाशातान का महायुत में में दिखाए गए थे, उसमें से हम चक्रवीर भीम की ड्राइंग ब पर आप मैं कोशिश करूँगा कि मैं continue रह सकूँ, और अगर आप इसे ध्यान से देखो, जो मैंने बनाई है, ड्राइंग यहाँ पर, तो इसमें मैंने old animation की according उसे बनाया है, अगर आप इसे थोड़ा ध्यान से देखो, तो मैंने इसमें भीम को थोड़ा सा बड़ा दिखाने की कोशिश की है, जैसे कि पुरानी animation में यह था, और क्योंकि बहुत सारे लोग छोटा भीम की animation को दुबारा से उस पुरानी वाली animation में ही लाने के लिए request कर रहे हैं, मैंने बहुत सारी जगा पर comments में देखा है, और तो मैंने कोश्च सोचा कि क्यों ना मैं इसे थोड़ा अलग होनाँगा, तो जितने भी चक्रवीर यहाँ पर मैं बनाऊँगा, उन सब को मैं old animation की according ही बनाने की कोशिश करूँगा, यहाँ पर आज भीम की हमने बनाई है चक्रवीर की form में, तो इसके expression थोड़े से मैंने य ही है, और यह expression इसके mouth का होगा, अंदर आपको इस तरह से छोटा सा दिखाना है जैसे भीम अपने दांतों को आपस में इतने जोर से प्रेस किया हुआ है, इसके चिन के पास इस तरह से भी आप एक हलकी सी लाइन लगाओ, और इसके face को बड़े ही अच्छे से cover करना है, बीच में अगर हलकी सी गलती हो जाए, तो उसे किस तरह से cover up करना है, वो भी आपको आना चाहिए, और काफी सारे लोगों ने मुझे काल और किरमाडा की, लिटल सिंगम चोटा भीम और आग और पानी का बदला में से उसकी drawing मिलाने के लिए कहा था, मैंने उसकी drawing भी बनाई है, पर उसमें भी color करना बागी है, तो color करने के बाद मैं उस drawing को upload करूँगा, मैंने सोचा पहले इस drawing को upload कर देते हैं, यहां से भीम का face तो complete हो गया, अब इसके hair को अब अच्छे से बिलकुल जैसे heroic form में कुछ रखे हुए है, अब concept यह है कि भीम अग्मी चक्रवीर है, तो उसके hair को भी कुछ ऐसे ही रखा हुए है, और अभी recently छोटा भी मैंदी Curves of Damianic live action movie आई है, और मैंने भी वो देखी, तो क्योंकि यह उनकी पहली movie थी, तो देखा जाये तो वो इतनी भी बुरी नहीं थी, पर यह था कि उन्होंने जिस तरह से जग्गू को उसमें, इन्होंने CGI और VFX की help से जग्गू को उसमें बनाया था, और जग्गू एक तरह से ठेक ठाक लग रहा था, पर उन्होंने उसके डायलग बहुत ही कम करती है थे, और क्योंकि थोड़ी, इस स्टोरी में भी थोड़ा सा उन्हें ने चेंज किया हुआ था, उसमें कई सीन नहीं थे, कुछ नए सीन डाले गए थे, जैसे वो सीन था जिसमें जब वो पास्ट में जाते हैं और सोनापूर में एंट्री करते हैं, तो वो वाला सीन ने उसमें काट दिया था, जिसमें जग्गू ने उस काल सैनिक के पीट पर दात मारी थी, उसमें दम्यान की वाइस भी उन्होंने निउ ही रख्खी हुई है, ट्रेलर में पहले लगा था कि वाइस उसमें ओल्ड ही होगी, पर उन्होंने एक अच्छे वाइस आर्टिस्ट को उसमें हायर नहीं किया, उन्होंने जो उसमें म्यूजिक कम्पोजर है थिंग, पर जितना मैंने अब्जर्व किया उससे मुझे दम्यान की वोईस में बिल्कुल एक्सप्रेशन बिल्कुल ही मिसिंग लग रहे थे तो और अगर आपने वो मुवी देखी है तो उसके लास्ट में हमें नीव लाइव एक्शन मुवी का चोटा सा वो दिखाया है कि कमिंग सून करके आप मुझे बताना कमेंट्स में अगर आपने वो मुवी देखी है तो आपको पता होगा कि वो कौन सी नेक्स्ट चोटा बिल्कुल लाइव एक्शन के बारे में है मुझे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं यहां पर अगनी चक्र इसके विलकुल चेस्ट के सेंटर में हमने बनाया है तो इस पर भी डिटेलिंग थोड़ा ध्यान रखें मैंने यहां पर इस पर जादा डिटेलिंग नहीं की अभी तक मैंने कितनी बार चक्र बना लिया तो अब मुझे से बनाने में थोड़ा आजीव सहे लगता है भीम का यह कवच इसे भी आपने अच्छे से कंप्लीट करना है मैंने पहले सोचा था कि मैं पूरे शीट में होरिजॉंट ली सारे के सारे चक्रवीरों को बनाऊंगा पर क्योंकि अगर मैं इस साइज के हिसाब से बनाऊं जैसे मैंने भीम रहेगा तो मैंने भीम को भी बनाया है और इसके बाद में भी मैं राजुवाले चक्रवीर फॉर्म को ला सकता हूं तो यह आग की लप्टों की तरह यहां पर इसके वेस्ट के पास रखा है मैंने और छोटा भीम की ती सारी बिग पिक्चर की वो सीरीज एक के बाद एक लाए जा रहे हैं उन्होंने शैतान को तो बिल्कुल एक रेगुलर करेक्टर की तरह रख दिया है मायांदरी किरमाडा यह सब अब रेगुलर करेक्टर बन गए हैं और मुझे जहां तक लगता है क् कि इनकी पॉपिलरिटी बहुत जादा है इन पुराने विलेंस की तो इनका ही उस कर रहे है वो थाकि और से जादा और वो ओडियन्स को गेंड कर सके और उसकी थोड़ी टियार पर ठीक रहे है पर इत जल्द बाजी में वो स्टोरी को थोड़ा सा भूल जाते हैं वैसे अगर देखा जाए तो हाल फिल हाल में उनकी स्टोरी में थोड़ा सा इंप्रूव्मेंट आया है पर अभी इसमें बहुत सारी गलतिया है अगर वो उस पर ध्यान नहीं देंगे तो सिर्फ जो चोटा विम देखते हैं फिर वो तो बिल्कुल ही उसे देखना बंद कर देंगे और इसकी वाइस आटेस्ट पर आपने देखा है कि वो भी चेंज हो रहे हैं और हाँ मैंने वाइस आटेस्ट पर भी एक वीडियो बनाया था चोटा विम पर अगर आपने वो नहीं अगर आपने देखा होगा कि पुराने जो विलन्स हैं उनकी सब की वाइसिस कितनी अच्छी थी आज कल उन सब विलन्स की आलमूस्ट सब की वाइस चेंज हो गई है तो भीम की जो पॉस्चर है मैंने उसे इस तरह से यहां पर रखा है उसकी फिस्ट को इस तरह से बना कर मैंने आ रखा है अगर आप चाहें तो इसे थोड़ा इसके हाथों को ओपन दिखा सकते हो खुला है अगर यह मिभरा भंए यहां यहां इसके दोनों आर्म्स और इसके हैंड कंप्लीट हो गए गौटलेंट के साथ और यहां पर इसके हे के चोट सा पाट यहां पे रही गया है इसे भी हम आगे एसेंड़ करते हैं अब इस्ट के पास एक छोट इसी बेल्ट है और फाइनली इसके लेग्स है इसके लेग्स पर उन्होंने क्रैक्स जैसे बनाये हुए हैं हलके से भीम का ये लुक काफियत तक वो लग रहा है चोटा भीम का बहुत पुराना एपसोर्ट था जिसमें भीम और राजू जिसमें आपने देखा हुआ कि उन्होंने धूनी भाबा की सेवा की थी और धूनी बाबा नहीं बोला था कि तुम बदले में मुझसे कुछ भी मांग सकत हो तो उन्होंने मांगा था एक दिन के लिए सूपर हिरो बना और उसमें राजू उन्होंने माइटे राजू बना दिया था और भीम का जो उसमें थोड़ा सा जो फॉर्म थी वो किसी की आद मुझे दिला रही है आप लोग मेंसे कितनों ने वेपसोर्ट देखा है मुझे बताना कमेंट्स में अब मैंने इसके पूरे फीट भी हाँ पर नहीं बनाया है क्योंकि वो इसमें आड़ी नहीं पाए मेरे साथ हमेशा अल्मूस रैसा ही होता है कि मैं जब भी एक ड्राइंग को बनाने की कोशिश करता हूँ तो याद उसके साइस के विज़े से वो पू आप खुद भी देखकर बना सकते हैं असानी से इसमें बनाने में इतनी मुश्किल आपको नहीं आने वाली उस पर भी सेम चोटे-चोटे क्रैक्स है और आग की लप्टों के इस तरह के डिजाइन है कि जाइए और जिग-जागी कुछ ग्रैक्स यहां पर इसके 23 के आसपस मुने बनाई है कि अ हुआ है हुआ है हुआ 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 है झाल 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 तो फाइनली ये क्रैक्स भी कंप्लेट हो गई और यहाँ पे पूरी चक्रवीर भीम की हमारी जो ड्राइं है उसकी आउटलाइन कंप्लेट हो चुकी है इसकी पैंट्स पे इसकी पैंट्स पे हमने रैट कलर किया है और एक हल्की रट कलरेशन इसके हेर के आसपास जो इसको थोड़ा शाइन करता हूँ हर लुप के रहे हैं और मैंने याप पर थोड़ा हल्की ब्राउन कलर का यूज गया आप और जदा अच्छे डार्प कलर का यूज करोगे इसके हेर पर तो और अच्छा रहेगा क्रैक्स में यालो कलर किया है गॉंडलेंट के पास जो हल्का सा हमने यहां पर दो लेर लगाई है उसमें से एक लियर में यालो कलर फिल किया है इसके चक्र को हमने अब तक बहुत बार बनाया है उसमें भी कलर किया है तो mostly red, yellow और orange इन तीन कलर्स का mixture इसके पूरे body पे हुआ है यहाँ पर थोड़ा सा और अरेंज कलर और skin कलर के लिए आपको थोड़ा सामला यूज करना है आफ्टर कंप्लीटिंग दे कलरिंग प्रोसेस चक्रवीर भीम की ड्राइन हमें कुछ इस तरह से नजर आएगी तो मैंने इसमें हलका हलका shadow दिखाने के लिए इसके arms के आसपास थोड़ा थोड़ा डार्क ब्राउन से किया है तो I hope आपको चक्रवी भीम की ड्राइंग पसंद आई होगी आपको कैसे रगे हमें कमेंट्स में बताए पसंद आई तो इसे लाइक करना ना भूले चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दपाए तो मिलते हैं जल्द एक और नही ड्राइंग के साथ तब तके लिए टेक कियर और गुडबाई मेरी और भी सारी ड्राइंग को देखते रहें थैंक यू पर वाचिंग